जहिद तो तो चलिए इस वीडियो में हम लोग चानते हैं 13, 14 और 15 अक्टूबर को क्या शेडियूल रहने वाला है National Open Athletics Championship 2023 में और किन इवेट्स में भारतिय खिलाडी हमको कल नजर आएंगे जहाँ पर भारत के काफी सारे उबरते हुए खिलाडी और काफी सारे इस्टेबलिष्ट खिलाडी भी कलव को नजर आएंगे National Open Athletics Championship में तो कल की बात करें तो मैंस 5000 मीटर का जो इवेंट है वो सुबह साड़े से बज़े होगा इसके बाद मैंस 5000 मीटर का इवेंट सुबह 6 बच के 55 मिनिट पर होगा मैंस हैमर त्रो होगा धाई बचे दो पहर के और मैंस पोल वोल्ट भी दो पहर के 2.40 मिनिट पर होगा इसके बाद मैंस लोंग जंप इवेंट 3.10 मिनट पर हमको दिखेगा मैंस है जंप 4 बचे मैंस शॉट पूट पूट चार बच पांच मिनिट पर मैंस डिसकस थ्ट मिनिट पर शाम के 4 मिनिट परpesorm के Сाड़ेचार बजे वोमेंस 4 x 100 m रिले 4.50 पर और मैंस 4 x 100 m रिले 5 बजे हमको कल दिखेगा तो यही थे कल के इवेट्स अब हम नजार डालते हैं 14 अक्टूबर के इवेट्स पर जहां पर सबसे पहले वोमेंस जैबलिन तरह हमको दिखेगा दोपहर के धाई बजे इसके बाद वोमेंस 500 तीन फचास 12 और मैंस 800 शाम के सामके साड़े बुग की इसके यानि कि National Open Athletics Championship का आखरी दिन संडे इस दिन हमको काफी सारी इवेंट्स नजर आएंगे जहाँ पर मैंस 20 किलोमेटर रीस वक का इवेंट सुबह 6 बजे मैंस 20 किलोमेटर रीस वक सुबह 6 बज के 10 मिनिट पर मैंस जबलिन तरो शाड़े तिन बजे और मैंस 1500 मिनिट शाम के 4 बजे हमको दिखेगा और यह सभी इवेंट्स थे 15 अक्टूबर के तो यही थे National Open Athletics Championship के बाकी बचे हुए दिनों के इवेंट्स आशा करता हूँ आप लोग इंजोई कर रहे हैं यह इवेंट्स और आप अगर देखना चाहें इन इवेंट्स को तो आप लोग Athletics Federation of India की जो यूट चैनल पर जाकर लाइव स्ट्रीमिंग का लुथ उठा सकते हैं तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में जय हिंद्स